है। गति शक्ति किस तरह से विकास योजनाओं को नई गति दे रही है, इस विषय में आपको बताएंगे कि किस तरह से गति शक्ति से एक नई गति मिल रही है विकास की परियोजनाओं को। केंद्रीय बजट के कार्यान्वयन को लेकर सरकार अब नई लीक पर चली है और अब सिर्फ प्री बजट कंसल्टेशंस नहीं होते हैं बल्कि पोस्ट बजट कंसल्टेशंस भी होते हैं। और सबसे खास बात है कि इस पोस्ट बजट कंसल्टेशंस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बड़ी भूमिका निभाते हैं। अब बजट पूर्व चर्चा ही नहीं होती बल्कि पोस्ट बजट उस पर किया जाता है, कार्यान्वयन किया जाता है कि किस तरह से आगे की नीति निर्धारण हो और कैसे इस बजट को आगे लागू किया जाए। बजट लागू करने और उसे मूर्त रूप देने में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वयं बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। बारह से ज्यादा वेबिनार्स वो उसको उसको आगे लेकर जा रहे हैं। तेईस फरवरी से लेकर ग्यारह मार्च के बीच में आयोजित किया जा रहा है। बारह बजट उपरांत वेबिनार को प्रधानमंत्री संबोधित कर रहे हैं और उसमें वो अपने विचार रख रहे हैं कि किस तरह से इन चीजों को मूर्त रूप दिया जाए, कैसे कार्यान्वयन हो बजट का। इसके साथ ही साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को आज बुनियादी ढांचा और निवेश पर बजट के बाद के वेबिनार को संबोधित किया और इसमें अपनी महत्वपूर्ण बातें कही। आपने अभी सुना हमारे इससे पहले का जो पैकेज चला उसमें पीएम मोदी ने बुनियादी ढांचे के निर्माण को देश की अर्थव्यवस्था का की एक बड़ी प्रेरक शक्ति बताया। कहा कि यह जो है एक बड़ा गेम चेंजर हो सकता है, किस तरह से गति शक्ति के जरिए आगे चीजों को बढ़ाया जा सकता है। प्रधानमंत्री ने गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान को एक बड़ा गेम चेंजर बताया कि किस तरह से एक पूरी अर्थव्यवस्था पर पूरी को एक गति देने का काम यह गति शक्ति करेगी। गति शक्ति नेशनल मास्टर प्लान भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर का, भारत के मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स का कायाकल्प करने जा रहा है। ये एक बड़ा गेम चेंजर साबित होगा जैसा कि प्रधानमंत्री कर रहे हैं। क्यों साबित होगा? गति शक्ति मास्टर प्लान पोर्टल नए प्रोजेक्ट्स की मंजूरी और विकास की में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है और कई सारे राज्य सरकार के और केंद्र सरकार के विभाग इस पोर्टल के जरिए जुड़े हुए हैं, तो वो सारी चीजें आपस में कोऑर्डिनेशन जो है वो एक बेहतर हो रहा है। पिछले आठ महीने में क्या परिवर्तन आया है? उद्योग विभाग में एक खास परिवर्तन आया है। गति शक्ति मास्टर प्लान के तहत छियासठ बड़ी परियोजनाओं की सिफारिश की गई है। पिछले आठ महीनों में छियासठ बड़ी परियोजनाओं की सिफारिश की गई है, तो यह कितना बड़ा महत्व रखता है यह समझने की जरूरत है। इन परियोजनाओं की कुल लागत पांच लाख करोड़ रुपए है। आप समझ सकते हैं कि इसका जो वॉल्यूम है वो कितना ज्यादा है और इन प्रोजेक्ट्स पर काम करने के लिए आगे की प्रक्रिया पूरी की जा सक, पूरी की जा रही है। इस पे लगातार काम आगे चल रहा है। इसमें नौ सौ बाईस करोड़ रुपए की लागत वाला मारवाड़ औद्योगिक क्लस्टर और बारबिल नयागढ़ बरसून आठ हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए का एक जो परियोजना है वो शामिल है। तो कितने बड़े बड़े प्रोग्राम्स इसमें शामिल है, कितने बड़े प्रोजेक्ट शामिल है, ये देखा जा सकता है। इसके अलावा नई रेलवे लाइन, गुरदासपुर जम्मू श्रीनगर प्राकृतिक गैस पाइपलाइन छह हजार नौ सौ इकतीस करोड़ रुपए जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स इस गति शक्ति के जरिए सामने आए हैं और उसमें गति शक्ति ने एक बड़ी भूमिका निभाई है इनको आपस में कोऑर्डिनेट करने के लिए। तो यह आप समझ सकते हैं कि और न सिर्फ इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स, बल्कि स्कूलों, नर्सिंग होम्स, अस्पतालों जैसे सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की योजनाएं बनाने में भी गति शक्ति की एक बड़ी भूमिका सामने आ रही है। यानी कि सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने में भी देश में, उसमें भी गति शक्ति लगातार काम कर रहा है। पीएम गति शक्ति पोर्टल पर 12 राज्यों ने अब तक जमीन के रिकॉर्ड को अपडेट किया है। 12 राज्यों ने अपने अपने यहां की जमीनों को, लैंड रिकॉर्ड्स को अपडेट किया है और उससे बहुत सारा फायदा हो रहा है। और केवल पीएम गति शक्ति में यही चीजें नहीं हो रही हैं, बल्कि पोर्टल पर डेटा के 1300 प्रकार मौजूद है, 1300 काइंड्स, और जिसमें वन, वन्यजीव, वन संपदा, नदियां, यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल और तमाम दूसरी चीजें इसमें शामिल हैं। यानी पर्यावरण से जुड़ी हुई चीजें जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं वो तो शामिल ही हैं, तमाम परियोजनाएं आपस में कैसे कोऑर्डिनेट करेंगी इसके बारे में गति शक्ति पोर्टल पर चीजें बताई गई। गति शक्ति पोर्टल में 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत वाली परियोजनाओं का मूल्यांकन किया जाता है और उसमें आपस में कोऑर्डिनेट करते हैं तमाम विभिन्न विभाग राज्य के और केंद्र सरकार के। तो वो जो कोऑर्डिनेशन है वो समीक्षा भी करता है और देखता है कि कहीं कोई गड़बड़ है, या यह भी देखता है कि कहीं अगर किसी को कुछ दूसरी की जरूरत है, यानी एक डिपार्टमेंट दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करके आगे बढ़ता है। केंद्र और राज्य सरकारों के कई विभाग इससे जुड़े हुए हैं। इस पोर्टल पर ही परियोजनाओं को तैयार किया जाता है और फिर उसे फील्ड पर लेकर आया जाता है कि यानी कि इस पोर्टल पर परियोजनाएं तैयार होती हैं और फील्ड पर उसको मूर्त रूप दिया जाता है। तो कितना महत्वपूर्ण है और गतिशक्ति से विकास योजनाओं को जब नई गति मिलने की बात हम कह रहे हैं तो निश्चित तौर पर कहीं भी गलत साबित नहीं होता है, क्योंकि लगातार जो ये गतिशक्ति योजना है, जैसा कि आपने देखा कि कितने बड़े वॉल्यूम में पांच लाख करोड़ रुपए की तमाम योजनाओं को इसके जरिए मंजूरी मिली है। पिछले आठ महीनों में छियासठ बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। तो आप समझ सकते हैं कि अगर प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि ये गेम चेंजर साबित होगा तो वो आखिर ऐसा क्यों कह रहे हैं। फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा। न्यूज नाइट में खबरें अभी बाकी।